यह जो एनसीईआरटी आप आ, मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ, इसका अगर मैं आपको किताब दिखाऊं तो ये किताब है, इसका कवर पेज यहाँ लगा हुआ है, यह वाली एनसीईआरटी है। आ, अगर मैं इसके नंबर ऑफ पेजेस बताने का आपको प्रयास करूं तो लगभग डेढ़ सौ पेज की ये किताब है। लेकिन कहा जाता है कि ज्योग्राफी के लगभग 50% क्वेश्चन इसी एनसीईआरटी से बन जाते हैं। बस आपको क्या करना है, इस एनसीईआरटी को उसी रूप में पढ़ना है जिस रूप में पढ़े जाने की उम्मीद यह एनसीईआरटी आपसे कर रही थी। अगर आपने उसी रूप में इसको पढ़ लिया तो आप समझ जाइएगा कि आपकी जो जर्नी है वो काफ़ी शानदार होने वाली है। चूँकि ये समझ आ, समझने वाला विषय है, इसलिए जब आप इस विषय को, इस एनसीईआरटी को पढ़ें तो आपका अप्रोच यह नहीं होना चाहिए कि डेढ़ सौ पेज और हम पर डे क्या करेंगे, पचास पेज पढ़ेंगे, तीन दिन में एनसीईआरटी खत्म कर देंगे। अगर इस अप्रोच को लेकर बढ़ेंगे ना तो कभी भी यह जो एनसीईआरटी है अपना हंड्रेड परसेंट आपको आउटपुट नहीं दे पाएगी। एनसीईआरटी सबके पास है, उसका आउटपुट कौन कितना प्राप्त करेगा यह आपकी ग्रास्पिंग पावर, आपके समझने के तरीके पर निर्भर करेगा। तो मैं इस एनसीईआरटी को स्टार्ट कर रहा हूं और आने वाले पाँच से छः दिनों में इस एनसीईआरटी को मैं कंप्लीट करने का प्रयास करूंगा, है ना, लंबी लंबी क्लासेस के माध्यम से। जरूरी इसलिए है इस एनसीईआरटी को कवर करवा दिया जाए ताकि आ, कभी भी आपको इस एनसीईआरटी को लेकर कोई डर ना रह जाए। चूँकि हम ज्योग्राफी ऑलमोस्ट समाप्त कर चुके हैं तो हमें लगा इस एनसीईआरटी को भी ख़त्म कर देना चाहिए ताकि पाँच तारीख से जब हम पॉलिटी की ये क्लास स्टार्ट कर रहे हैं तब तक ये ज्योग्राफी पूरी तरह से फिनिश हो चुकी हो। तो चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं। ये देख सकते हैं, ये आपकी भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी है। अब यहाँ पर आ जाते हैं इंडेक्स पर। हम थोड़ा सा इसका इंडेक्स देखते हैं, चैप्टर देखते हैं कौन कौन से हमें इंडेक्स टॉपिक इसको पढ़ने हैं। तो यहाँ पर आएंगे तो जो इस एनसीईआरटी की पहली यूनिट है, यूनिट फर्स्ट, इसमें भूगोल एक विषय के रूप में बताया गया है। इसका मतलब है कि हमें यह वाला जो यूनिट है पढ़ना ही नहीं है। अब देखिए आपके लिए क्या हो गया, समय बच गया, आपको पहला यूनिट पढ़ना ही नहीं है। ये उनके लिए है जो ज्योग्राफी ऑप्शनल रखेंगे। तो ज्योग्राफी ऑप्शनल कौन रखेगा, आप में से दो चार पाँच दस लोग, तो उसके वजह से हम इस यूनिट को बिल्कुल टच भी नहीं करेंगे, इसको हम टच भी नहीं करेंगे। हमारी जो स्टडी स्टार्ट होगी हम यहाँ से करेंगे यूनिट सेकंड, और इसमें जो पहला हमारा चैप्टर है वह है पृथ्वी की उत्पत्ति एवं विकास। तो पृथ्वी के विषय में हम अपनी जानकारी को प्राप्त करेंगे। इसमें सोलर सिस्टम है ना, गैलेक्सीज, यूनिवर्स जैसे शब्दों का हम प्रयोग करने वाले हैं, इन शब्दों को समझने वाले हैं। फिर उसके बाद पृथ्वी की आंतरिक संरचना, महासागरों और महाद्वीपों का वितरण, इस तरह से हम यहाँ से अपनी जर्नी को स्टार्ट करके हमें यहाँ तक पहुँचना है। ठीक है, आप देख सकते हैं जैसा कि मैंने कहा लगभग डेढ़ सौ पेज की यह एनसीईआरटी है, लेकिन कमाल की एनसीईआरटी बहुत शानदार है।
ठीक है, तो जैसा कि हमने कहा कि हम यूनिट सेकेंड से अपनी जर्नी स्टार्ट करेंगे, तो ये रहा यूनिट सेकेंड, है ना, और यहाँ से हमारी जर्नी स्टार्ट होगी। मैं एनसीईआरटी पर डायरेक्ट आऊँ उससे पहले मैं कुछ चीज़ों से आपको परिचित करा देता हूँ जिससे वह शब्द आपके लिए थोड़ा आसान हो जाए। ठीक है, मेरी आवाज़ जा रही है ना? मेरी आवाज़ जा रही है ना? सुन पा रहे हैं ना? मेरी आवाज़ जा रही है ना? सुन पा रहे हैं सब लोग? एक बार बता दीजिए। ओके, ठीक है, टॉपिक पर आ जाइए, टॉपिक पर आ जाइए। तो एक इमेजिनेशन मेरे साथ कीजिए, है ना, एक, एक यात्रा मेरे साथ कंप्लीट कीजिए। जो लोग चाहते हैं वो करें, जो लोग नहीं चाहते वो ना करें। मैं एक गाल, एक घर में हूँ और मेरा ये जो घर है एक कॉलोनी का पार्ट है। आप अपने घर पर होंगे और आपका घर भी एक कॉलोनी या फिर एक गांव का पार्ट होगा। तो मैं अपने ऊपर लेता हूं जिससे आपको बुरा ना लगे, है ना। मैं आज यहाँ पर हूँ, अब मेरी आत्मा निकले, मेरे शरीर से मेरी आत्मा निकले, तो मेरी जब आ-, आत्मा निकल कर ऊपर की ओर बढ़ेगी वह क्या-क्या देखेगी उसको समझिए। मैं अभी एक घर और एक कॉलोनी में हूँ। मैं जब ऊपर उठूंगा तो मुझे पता चलेगा, अच्छा मैं एक जिले का व्यक्ति हूँ, जैसे कि आप भी एक जिले के व्यक्ति हो। मैं और ऊपर उठूंगा तो मुझे एक छोटा सा अपना राज्य दिखाई देगा। मैं कहूँगा अच्छा मैं इस राज्य का हूँ। फिर जब मैं और ऊपर उठूंगा तो मुझे अपना देश दिखाई देगा। फिर मैं कहूँगा अच्छा ये मेरा देश है। मैं और ऊपर उठ गया, जब उठूंगा तो मैं देखूंगा अच्छा ये जो मेरा देश था यह एक महाद्वीप का पार्ट है। मैं और ऊपर उठूंगा तो मैं देखूंगा अच्छा एक महाद्वीप नहीं कई महाद्वीप हैं, कई महासागर हैं, और इस तरह से मैं और ऊपर उठकर मैं अपनी पृथ्वी को देखूंगा। जब मैं पृथ्वी को देखूंगा तो इसी के साथ मैं और ऊपर जब जाऊंगा तो मुझे पता चलेगा कि सिर्फ पृथ्वी ही एकमात्र ग्रह नहीं है, बल्कि ऐसे और भी ग्रह हैं और उपग्रह हैं। अर्थात जैसे पृथ्वी से जुड़ा हुआ उसका उपग्रह चंद्रमा है, ठीक इसी तरह से अन्य ग्रह हैं उसके उपग्रह हैं। फिर मैं और ऊपर उठकर जाऊंगा तो मुझे पता चलेगा ये जितने ग्रह हैं ये सब एक तारे की परिक्रमा कर रहे हैं, उस तारा का नाम है सूर्य। फिर मैं और ऊपर उठूंगा तो मुझे पता चलेगा कि जिस तरह सूर्य एक तारा है, ऐसे करोड़ों तारे हैं और करोड़ों तारे, तारों के इन समूह को बोला जाता है गैलेक्सी। तो मैं क्या करूंगा, तारों से ऊपर उठकर गैलेक्सीज को देखूंगा। और गैलेक्सीज क्या है, जैसे सूर्य हमारा तारा है, ऐसे करोड़ों अरबों तारों का समूह। तो मैं और ऊपर उठूंगा तो मैं देखूंगा अरे मेरे पास सिर्फ एक गैलेक्सीज नहीं है, करोड़ों लाखों गैलेक्सीज है।
और फिर जब मैं और ऊपर उठूंगा तब मुझे बताया जाएगा कि बच्चे अब उठना बंद कर दो, आप ब्रह्मांड में आ चुके हो, यूनिवर्स में आ चुके हो। इसका मतलब क्या हुआ? मैंने कहा कि मैं एक घर, एक गांव, एक कॉलोनी का व्यक्ति हूं। मैं ऊपर उठा, मैंने अपना जिला देखा, और ऊपर उठा, मैंने राज्य देखा। एक व्यक्ति का अस्तित्व क्या है समझिए। एक व्यक्ति है, वह किसी घर का, किसी कॉलोनी का, किसी गांव का पार्ट है। वह, वो अगर ऊपर की ओर उठकर थोड़ा सा अपनी दुनिया को देखे तो वो देखेगा वह किसी राज्य का हिस्सा है, वह राज्य बहुत सा छो-, छोटा सा राज्य है। फिर वो देखेगा तो देश उसको छोटा लगेगा, फिर देखेगा तो महाद्वीप उसको छोटे छोटे दिखेंगे, और ऊपर की ओर जाएगा तो पता चलेगा पृथ्वी ही खुद बहुत छोटी है। फिर और ऊपर जाएगा तो देखेगा कई पृथ्वी की तरह कई अन्य प्लेनेट हैं, उसके सब प्लेनेट अर्थात उपग्रह हैं। सब ये देखेंगे कि ग्रह क्या कर रहे हैं, सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं, और सूर्य क्या है, एक तारा है। और ऊपर उठकर जाएगा तो और देखेगा कि ऐसे तो बहुत से तारे हैं, करोड़ों तारे हैं, और करोड़ों तारों से मिलकर बनता है एक गैलेक्सी। फिर और ऊपर को उठकर जाएगा तो उसको पता चलेगा भैया करोड़ों जो है कि गैलेक्सीज है, और करोड़ों गैलेक्सीज से मिलकर बनता है हमारा ब्रह्मांड। इसलिए ज़्यादा जीवन का घमंड मत कीजिए, ज़्यादा जो है कि गुमान में मत रहा कीजिए, डाउन टू अर्थ रहिए, कहीं नहीं जाना है। आपको लगता है ना कि आप जो है कि बहुत कुछ कर लिए हैं, आपको बहुत कुछ मिल गया है, आपके पास पैसा है, धन है, दौलत है, कुछ नहीं है। इस यूनिवर्स में इतना भी नहीं है कि हम उसको बिंदी पर दिखा सकें। अगर हम सब भारतवासी मिलकर है ना अपने देश को खोजने का प्रयास यूनिवर्स में करें, और मान लो पूरा बोर्ड हमारा जो है यूनिवर्स है, तो हो सकता है हमारा जो देश है वह इस पॉइंट के बराबर हो। छोटे देशों का तो पॉइंट भी नहीं बन सकता। तो जब हमारा देश सामूहिक रूप से इतना छोटा है तो समझिए हमारी और आपकी क्या ही हैसियत है। क्या आप इस जो है कि जर्नी से कुछ शब्द को समझ पाए? आपके शब्द सामने एक शब्द आया पृथ्वी, एक शब्द आया जो है कि तारा, एक शब्द आया जो है कि सौरमंडल, एक शब्द आया आकाशगंगा, एक शब्द आया ब्रह्मांड। आई होप आप समझ पाए होंगे। चूंकि मैंने यह इसलिए बता दिया, यहाँ पर एनसीईआरटी इसी तरह से इस चीज़ को समझाने का प्रयास करेगी। अब मैं लाइन टू लाइन आगे बढ़ता हूँ और जो मैंने आपको बताया है उसमें से कुछ शब्द आपके सामने आने वाले हैं और जो जो चीज़ें नई आएंगी मैं उसको समझाता हुआ चलूँगा। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है? यहाँ तक क्लियर है? ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। थोड़ा सा आप लोगों के पास जो मोबाइल है ना उसको ऐसे चैट वाले मोड पर मत रखिए, उसको ऐसे कर दीजिए, है ना, ऐसे हॉरिजेंटल, है ना, और फिर उसको चैट बंद कर क्लास देखिए, है ना। नोट्स नहीं मिल रहा सर, ये वाली क्लास रह गई, ये अभी करना है, पहले ये टॉपिक पढ़ लो। जब ये चल रहा है तो आपका ध्यान कहीं और है, जब ये ख़त्म हो जाएगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, फिर आप क्या हो गए, एक भ्रम का शिकार हो जाओगे कि हमें तो जो है कि पढ़ लिया है हमने, याद कुछ भी नहीं है।
क्लियर है? चलो ओके ओके। तो क्या आपको एक कविता याद है जो आपने अपनी नर्सरी की क्लास में पढ़ी थी? क्या थी कविता? ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार। बचपन से ही तारों भरी रातों में हमें आ, हमेशा आकर्षित, तारों भरी रातों ने हमें आकर्षित किया है। अब यहाँ पर ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार को देखने वाला एक बच्चा खड़ा, ये जब देखता है तो इसको तारों का समूह नजर आ रहा है। तो ये कहां पर देख रहा है? यह जो है बच्चा आकाश में देख रहा है। ये आकाश क्या है? आकाश क्या है? गैसों का बना हुआ एक क्षेत्र है ना। आखिर जो आकाश हमारा है ये क्या है? गैसीय संरचना है, है ना। इसमें कुछ गैसें ही तो हैं। आप कहते हैं कि हमारा जो वायुमंडल है, वायुमंडल पृथ्वी से लगा हुआ वायुमंडल है ना, तो जो आकाश है ये भी क्या है? गैसों से बना हुआ है। और इसी आकाश में रात के समय हमें क्या होता है? तारे दिखाई देते हैं। अगर आपको पिछली एनसीईआरटी याद आ गई हो तो तुरंत आपको समझ में आ जाएगा कि मैंने रात शब्द यूज क्यों किया, रात में क्यों तारे दिखाई देते हैं। इसका उत्तर पिछले एनसीईआरटी की क्लासेस में मैं दे चुका हूं। अब जब ये बच्चा क्या कर रहा है, आसमान को देख रहा है, तो इसको तारे दिख रहे हैं। जिस तरह से ये तारे दिख रहे हैं ना, इसी तरह सिर्फ एक छोटा सा, जैसे ये तारा है ना, इसी तरह से हम, जो हमारा तारा है सूर्य, वो भी इसी तरह का एकदम छोटा तारा है, लेकिन चूंकि वो पास में है इसलिए हमें उसका प्रकाश प्राप्त होता है। बाकी जो तारे दिख रहे हैं ये सूर्य की तुलना में बहुत दूर है, इसीलिए वह हमें छोटे दिखाई दे रहे हैं, इसीलिए वह रात में हमें दिखाई देते हैं। जैसे आप क्या करो, यहाँ पर कोई व्यक्ति खड़ा है, रात हो जाए, है ना, या जैसे इसको बहुत आसान तरीके से समझ पाओगे आप कि मोबाइल का टॉर्च है, कोई चीज, लाइट चली गई आपकी, लाइट चली गई तो आप क्या करते हो, मोबाइल का टॉर्च जलाते हो। मोबाइल का जब आप टॉर्च जलाते हो तो देखते हो कि पास वाली चीजें दिख रही हैं, ठीक है, और मोबाइल के टॉर्च से ही आपका पूरा काम चल जाता है। अब क्या करें, कोई व्यक्ति हाइलोजन ले और हाइलोजन से अपने टॉर्च को कंपेयर करो, कहीं कुछ नहीं दिखेगा। लेकिन वही हाइलोजन अगर मैं बहुत दूर लेकर चला जाऊं तो क्या उसका प्रकाश यहां तक आ पाएगा? नहीं आ पाएगा ना, नहीं आ पाएगा। है उसकी प्रकाश की मात्रा ज्यादा, लेकिन हमसे दूर हो गया है, तो अब हमें उसका प्रकाश ज्यादा नहीं दिखाई देगा। हमारे लिए जो समीप में मोबाइल का टॉर्च है वही ज्यादा रोशनी देगा। ठीक इसी तरह से सूर्य हमारा एक तारा है जो हमारे बहुत करीब में है, इसके कारण उसका प्रकाश हम तक ज्यादा पहुंचता है। अदरवाइज सूर्य से बहुत बड़े-बड़े तारे, उससे ज्यादा ऊर्जा वाले तारे हमारे ब्रह्मांड में है। ठीक है, तो हम जब रात को आकाश देखते हैं तो रात के समय क्या हो चुका होता है कि जो सूर्य का प्रकाश है वह आना बंद हो चुका होता है। जब सूर्य का प्रकाश आना बंद हो चुका होता है तो इसी की वजह से जब रात हो जाती है तो जो तारे हैं वो दिखने लगते हैं। वो तारे कहीं नहीं जाते, वो बने रहते हैं। बस क्या होता है, जैसे जैसे रात होती है वह हमें दिखने लगते हैं, क्योंकि उनका जो प्रकाश है दिन में सूर्य के प्रकाश के सामने वो फीका पड़ जाता है और इस वजह से फीका पड़ जाता है कि पास में है। अदरवाइज ये जो हमारा सूर्य है और अन्य जो तारे हैं इसका कंपेयर क्या करोगे, सूर्य हमारा है मोबाइल का टॉर्च और वह जो तारे हैं जो दूर हैं वह क्या है आपका हाइलोजन बल्ब, है ना, बड़ा वाला जो बल्ब होता है उस तरह का। तो यहाँ पर देखा आपने भी इन तारों के बारे में सोचा होगा और असंख्य प्रश्न आपके दिमाग में आए होंगे। कुछ इस प्रकार के प्रश्न जैसे आकाश में कितने तारे हैं, ये तारे कैसे बने, क्या कोई आकाश के अंत तक पहुंच सकता है। इन प्रश्नों के अतिरिक्त कई भी और भी कई प्रश्न आपके दिमाग में आए होंगे। मैं तो बहुत ऐसा सोचता था और मुझे कई बार जब मैं पढ़ता हूँ तो मुझे लगता है कि एनसीईआरटी मेरे लिए ही लिखी गई है। हालांकि ये बात आप पे भी लागू होगी, अगर आप भी इसी तरह से जानने के इच्छुक होंगे तो आपको भी यही चीज़ लगेगी कि जो प्रश्न यहाँ पूछे जा रहे हैं वास्तव में आपने सोचे हैं। इस अध्याय में हम जानेंगे कि टिमटिमाते छोटे-छोटे तारे कैसे बने। इसके साथ ही आप पृथ्वी की उत्पत्ति व विकास की कहानी भी आप क्या करेंगे, पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो यह पहला हमारा पैराग्राफ है। इसमें हमने क्या देखा कि एक लिटिल लिटिल जो है कि ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार का जो आ, कहानी है उसके माध्यम से एनसीईआरटी आपको इमेजिनेशन के लिए आपको जो है कि प्रयास कर रहा है कि आपको थोड़ा सा इमेजिनेशन आपकी बढ़ाई जाए और आप इन तारों के बनने की प्रक्रिया को आप समझें। तारे के बनने की प्रक्रिया से ही हमारी पृथ्वी का निर्माण होने वाला है, इसलिए यहाँ पर बात की गई है। चलिए अब हम आ जाते हैं पृथ्वी की उत्पत्ति के विषय में। और पृथ्वी की उत्पत्ति के लिए हम जो है कि पहले आरंभिक सिद्धांत देखते हैं और उसके बाद जो है कि आधुनिक सिद्धांत देखेंगे। तो आधुनिक सिद्धांत यहाँ पर आएगा और इस सिद्धांत पर आने से पहले हमें अभी जो हो बहुत सी माथापच्ची करनी है। और माथापच्ची इसलिए कर लीजिए क्योंकि यहाँ से अगर प्रश्न बनेगा तो अधिकांश लोग प्रश्न को गलत करेंगे, लेकिन जो लोग थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे उनको यह बहुत आसान दिखाई देगा और वो सही कर भी ले जाएंगे। तो चलिए, पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में विभिन्न दार्शनिकों व वैज्ञानिकों ने अनेक परिकल्पनाएं प्रस्तुत की। शब्द समझिएगा, दार्शनिक हैं और वैज्ञानिक हैं, इन्होंने क्या किया, परिकल्पनाएं प्रस्तुत की हैं। परिकल्पना क्या होती है? कोई ऐसी चीज जिसके विषय में हमें बहुत ठोस प्रमाण हमारे पास नहीं है, लेकिन हम कहना चाहते हैं। जैसे मैं कहूं कि मुझे ऐसा लगता है और मुझे मेरा लगने के पीछे कुछ तर्क हैं, कुछ आधार है, लेकिन वो मैं उसको प्रूव नहीं कर सकता। मैं कहूं कि मुझे इस विषय में ऐसा कुछ लगता है, तो जो लगने वाली बात है, चूंकि वो पूरी तरह से साइंटिफिक नहीं है, वो तर्कों पर है ना और अन्य जो वैज्ञानिक पद्धतियां हैं उन पर वो खरी कसो उनकी कसौटी पर वो खरी नहीं उतरती, इसलिए उनको बोला जाएगा परिकल्पना।
परि और कल्पना, अर्थात अपने से परे होकर कुछ हम कल्पना कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं उसमें कुछ चीजों को, तो वह है परिकल्पना। तो इसका मतलब है, अच्छा दूसरा शब्द है दार्शनिक। अब समझिए कि पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई, दार्शनिक क्या करेंगे, वह अपने हिसाब से, दर्शन के हिसाब से पृथ्वी की उत्पत्ति का प्रयास करेंगे। लेकिन हमें तो क्या चाहिए, वैज्ञानिक आधार चाहिए। और जब वैज्ञानिक आधार आपको चाहिए तो इसके लिए क्या करना होगा, वैज्ञानिक तर्कों के आधार पर कोई चीज जब खरी उतरेगी तभी हम उसको स्वीकार करेंगे। तो ये जो सिद्धांत यहाँ पर दिए जाएंगे यह आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनके विषय में कहीं लिखा हुआ मिलता नहीं है। लेकिन अगर प्रश्न पूछ लिया जाएगा तो आप ये नहीं कह सकते थे कि नहीं सर ये तो कहीं पर भी नहीं था, सिलेबस में भी मेंशन नहीं है। देखो एनसीईआरटी में ये पूरा चीज़ें लिखी हुई हैं, इसीलिए मैं कहता हूँ मेरे साथ इस एनसीईआरटी को पढ़ लो। अभी भी मैं जब बोल रहा हूं तो मेरी आंखों के सामने अंधेरा आ रहा है। क्यों अंधेरा आ रहा है? क्योंकि जुकाम और बुखार ने शरीर को तोड़ दिया। लेकिन फिर भी मेरा प्रयास यह है कि मैं अच्छे से समझाऊं, मुझे जल्दीबाजी कर कर भाग भाग कर पढ़ाने की आदत नहीं है। बस आपको क्या करना है, पेशेंस के साथ जो मैं बताने जा रहा हूं उसको सुनिए, ठीक है। तो इन्होंने कहा, पहले ही क्लियर कर दे रहे हैं कि भाई जो आरंभिक हम सिद्धांतों पर बात करेंगे तो हमें ये मानकर चलना होगा कि यहाँ पर हम कुछ परिकल्पनाएं देखने वाले हैं, क्योंकि आधुनिक जो सिद्धांत हैं वह साइंस पर खरे उतरते हैं, ये जो सिद्धांत है पूरी तरह से खरे नहीं उतरते। लेकिन चूंकि इनका जिक्र किया गया इसलिए हमें पढ़ना है। इनमें से एक प्रारंभिक एवं लोकप्रिय मत जर्मन दार्शनिक एमेनुअल कांट का है, सत्रह सौ छियानवे ईस्वी के। अच्छा अब देखिए इमैनुअल कांट, अब ये क्या करते हैं, पृथ्वी की उत्पत्ति के लिए कुछ सिद्धांत बताते हैं। क्या सिद्धांत बताते हैं, एनसीईआरटी इसको नहीं बताती। अब यहां पर देखिए कांट महोदय का काम यहीं पर खत्म है ना। एनसीईआरटी ने कहा कि हम आगे आपको एक्सप्लेन कांट, है ना, मतलब कांट मतलब कैन नॉट का शॉर्ट फॉर्म है ना। तो हालांकि ये देखिए स्पेलिंग अलग है, लेकिन एनसीईआरटी ने कहा कांट महोदय हम इसके आगे अब आपको नहीं बढ़ा सकते। बस हमने बच्चों को ये बता दिया कि इमैनुअल कांट जो है कि ऐसे प्रारंभिक व्यक्ति माने जाते हैं जिन्होंने पृथ्वी की उत्पत्ति की। अब आप मेरा इनपुट्स देखिए, ठीक है, ये तो NCERT का था, अब हम अपना इनपुट्स देते हैं। तो मैं बताना आपको भूल गया था कि आपको क्या करना है, एनसीईआरटी मेरे साथ पढ़ना है और मैं उसमें कुछ चीज़ें ऐड करता चलूँगा और जो चीज़ें ऐड करता चलूँगा वो आपको नोट्स के फॉर्म में मिलता चलेगा। अच्छा होगा कि आप मेरे साथ लिखते रहिए, लिख लिख कर पढ़िए तो ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। अब देखिए जैसा कि हमने कहा है ना, उस चीज़ को समझते हैं तो हमें समझना है इमैनुअल कांट को, ठीक है, इमैनुअल कांट को। अभी जो मैंने आपको बताया था विचार, वो देख लीजिए। स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि रात के समय हम आकाश देखते हैं, इसमें लाखों करोड़ों तारे होते हैं, है ना। एक चूंकि आप स्लाइड आप तक जानी है और मैं इसको बहुत अच्छे से दो बार मैंने आपको बताया, तो इसको एक बार सुन लीजिए, याद हो जाएगा। तो हम लोग आकाश को रात में देखते हैं तो लाखों करोड़ों तारे दिखाई, दूर से देखने पर यह पट्टीनुमा संरचना में नजर आते हैं। इस पट्टीनुमा संरचना, देखो पट्टीनुमा संरचना, ये है आपकी आकाशगंगा, ठीक है। और मैंने कहा कि प्रत्येक आकाशगंगा में क्या है, है ना, अरबों तारे होते हैं, और इन्हीं गैलेक्सी से मिलकर क्या बनता है, ब्रह्मांड मिलता है। और ब्रह्मांड का मतलब है कि लगभग 100 अरब आकाशगंगा है। तो मैंने आपसे क्या बोला था, हमने आपसे कहा, रुकिए, हमने आपसे क्या कहा कि हम हैं, हम ऊपर की ओर उठे तो हमने जब हमारी आत्मा निकली, हमारी आत्मा निकली तो हमने देखा कि भैया ये हमारा गांव एक कॉलोनी था। हम और ऊपर गए, हमने देखा अच्छा मेरा ये जिला था, और ऊपर गए हमने देखा अपना राज्य था, हम और ऊपर गए अपना देश देखा, हम और ऊपर गए महाद्वीप देखा, हम और ऊपर गए हमने सभी महाद्वीप और महासागर देखे, और ऊपर गए पृथ्वी देखा, चंद्रमा देखा, हम और ऊपर गए हमें और जो है कि ग्रह मिले और एक टिमटिमाता तारा दिखा। हम और ऊपर गए तो हमें पता चला ये जो टिमटिमाता तारा सूर्य है, ऐसे जो है कि करोड़ों तारे हैं। अब हमने और ऊपर गए तो हमें पता चला ये जो करोड़ों तारे हैं वह तो एक सिर्फ किसी जो है कि किसी पट्टी का एक भाग है, ऐसे करोड़ों तारे जो है कि हमको देखने को मिल जाएंगे। और इन करोड़ों तारों के समूह को हमने कहा गैलेक्सी, और यही गैलेक्सीज जो पट्टीनुमा, जो तारों का पट्टीनुमा संरचना इसको बोलते हैं गैलेक्सी। और जब हम और ऊपर गए तो हमें पता चला कि जो हमारी हजारों करोड़ों जो है कि गैलेक्सीज के मिलने से हमारा ब्रह्मांड बनता है। क्लियर है? तो वही चीज यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। जैसे हमने कहा ब्रह्मांड में 100 अरब आकाशगंगा है, लाखों गैलेक्सी में एक हमारी भी गैलेक्सी है जिसका नाम है मंदाकिनी। मिल्की वे में लाखों तारे हैं जिसमें से एक तारा हमारा सूर्य है। तो अब देखिए लाखों गैलेक्सी, उसमें एक गैलेक्सी मान लेते हैं ये वाली गैलेक्सी हमारी है मंदाकिनी, और इसमें भी, इस मंदाकिनी में भी लाखों तारे हैं, लेकिन उन लाखों तारों में से एक तारा कौन सा है, हमारा सूर्य। सूर्य जो है हमारा प्रमुख तारा हुआ, और इसके चारों ओर जो ग्रह और उपग्रह चक्कर लगाते हैं इसको बोलते हैं सौर मंडल, सूर्य से बना हुआ मंडल। प्रत्येक आकाशगंगा में जैसा कि हमने कहा सौ अरब, सौ अरब तारे, इन तारों में एक तारा हमारा सूर्य अर्थात सौर मंडल भी, और सौर मंडल के अनेक ग्रहों में से हमारी एक पृथ्वी भी, और अगर इसको और नीचे ले जाएं तो सोच सकते हैं हमारी क्या ही हैसियत होगी। अब हमने कहा कि ये जो पृथ्वी बनी है इसको लेकर आरंभिक जो विचार दिया गया वो किसके द्वारा दिया गया, इमैनुअल कांट। यहां तक क्लियर ना, यहां तक क्लियर सब लोग बता दीजिए, यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं, यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं?
सब लोग बताइए, सब लोग बताइए, जल्दी बताइए। सांस फूलने लग जा रही है इसीलिए थोड़ा सा कम आ, आपको लग रहा होगा गुरुजी थके हुए हैं, थके नहीं हुए हैं, थोड़ा सा ना बीमार आदमी ना बहुत ज़्यादा नहीं कर पाता। ठीक है, क्लियर, ओके, ठीक है। ये जितना कुछ है ये किताब में कहीं नहीं लिखा है। मैंने देखो यहाँ पर हमको आपको मैंने यहाँ तक पढ़ाया, यहाँ तक इमैनुअल कांट तक की बात की। अब यहाँ तक देखो एनसीईआरटी इतने लिखती है, लेकिन मैंने आपको इस सब बता दिया, अच्छे से बता दिया। और अभी तो हमें और आगे बढ़ना है। एनसीईआरटी दो लाइन में जो बात कहेगी उसके लिए मेरे पास दो दो पेज है, क्योंकि जो वो बात कह के बहुत छोटे में निकल जा रही है, हमें उसको समझने के लिए मेहनत करना होगा। तो हमने कहा कि पृथ्वी की उत्पत्ति के विषय में जो है कि जो प्रारंभिक प्रयास दिखते हैं वह दार्शनिक और वैज्ञानिक करते हैं, और चूंकि उनके पास अपनी बात को बहुत जो है कि बात को प्रूव करने के लिए उनके पास बहुत से सिद्धांत, बहुत से तर्क नहीं है या बहुत से वैज्ञानिक पद्धतियां उनके पास नहीं है, तो इसलिए उनको हम बोलते हैं परिकल्पना। जब परिकल्पनाओं से हटकर हर चीज जो भी वो कहेंगे जब वो सिद्ध हो जाएगी तो उसको हम सिद्धांत बोलेंगे। तो प्रारंभिक परिकल्पना में एक नाम आया था कांट का, ये दर जो है कि जर्मन के दार्शनिक थे। इन्होंने कहा, इन्होंने एक गैसीय सिद्धांत दिया, ठीक है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में गैसीय सिद्धांत किसने दिया था? इमैनुअल कांट ने। इन्होंने गैसीय सिद्धांत दिया कि हमारे अंतरिक्ष में प्रारंभ में हमारे अंतरिक्ष में हल्की व भारी गैसें थी। तो प्रारंभ में कहते हैं कि जब पृथ्वी नहीं थी उसके करोड़ों वर्ष पहले की बात है, मतलब पृथ्वी से बहुत पहले की बात है, हमारे अंतरिक्ष में हल्की व भारी गैसें थी। इन्होंने कहा कि भारी गैसों ने हल्की गैसों को क्या किया, धीरे धीरे आकर्षित किया। जैसे आप देखते हो कि यहाँ पर मैग्नेट पड़ा हो, छोटे छोटे मैग्नेट के टुकड़े, चुंबक के टुकड़े ऐसे फेंक दीजिए, बीच में एक बड़ा सा मैग्नेट रख दीजिए, वो क्या करेगा, छोटे छोटे चुंबकों को खींचकर खुद से मिला लेगा। इसी तरह से इन्होंने कहा कि प्रारंभ में जो आ, जब पृथ्वी नहीं थी उससे पहले कह रहे हैं कि सब जगह केवल धूल और गैसें थी, है ना, हल्की गैस, धूल गैसें थी, भारी, हल्की और भारी सब गैसें थी। इसमें से भारी गैसों ने हल्की गैसों को अपने से जोड़ने का प्रयास किया। धीरे धीरे क्या हुआ, क्योंकि बड़ी गैसें बड़ी गैसों ने या भारी गैसों ने छोटी भारी गैसों ने हल्की गैसों को क्या किया, अपने से मिलाना चालू कर दिया। तो धीरे धीरे केंद्र का जो आकार है वो सघन व बड़ा होता गया। जैसे इसको समझने के लिए मान लेते हैं मैं इसको ऐसे ले लूँ, ये इतना बड़ा क्षेत्र है, यहाँ पर छोटे छोटे ऐसे बहुत से मैग्नेट पड़े, ऐसे बहुत से मैग्नेट पड़े, यह ऐसे ऐसे बहुत समय। अब मैं क्या करूं, यहाँ पर बड़ा सा मैग्नेट रख दूं। अब बताइए ये बड़ा सा मैग्नेट क्या करेगा, छोटे छोटे जितने मैग्नेट हैं उनको आकर्षित करे, तो इसका आकार क्या होगा, बड़ा होता चला जाएगा। तो भारी गैसों ने हल्की गैसों को आकर्षित कर अपने केंद्र का आकार बड़ा कर लिया, वो सघन होता गया, हो, होता गया, बढ़ता गया। बढ़ते आकार के कारण वह गैसीय संरचना और तीव्र गति से घूमने लगा। तो इन्होंने कहा कि जब ये जो केंद्र में ये जो बड़ा सा <clears throat> जहां पर भारी गैसें एकत्रित हो रही थी, जो सघन केंद्र बन रहा था, चूंकि पहले तो क्या था, गैसें हल्की और भारी थी, दूर दूर बिखरी हुई थी, लेकिन धीरे धीरे जब गैसें क्या होने लगी, एक जगह पर एकत्रित होने लगी, तो ये ठोस होने लगा। तो ये कहते हैं, ये कहते हैं, मैं ऐसा नहीं कहता हूं, ये कहते हैं बढ़ते आकार के कारण वो गैसीय संरचना और तीव्र गति से घूमने लगे। तो इनका ये कहना है कि जैसे जैसे उसका आकार बढ़ता गया, उसकी घूमने की जो गति है वो बढ़ती चली गई। तो प्रारंभ में क्या था, ये कह रहे हैं हल्की और भारी गैसें, हल्की और भारी गैसें क्या कर रही थी, गति कर रही थी। उसमें से भारी गैसों ने हल्की गैसों को अपने से आकर्षित किया, अपने से जोड़ने लगे, और फिर जोड़ने के इस प्रयास में वह जो गैसीय संरचना थी वो सघन होती गई। जैसे जैसे उसका आकार बढ़ने बढ़ने लगा, उसकी गति भी बढ़ने लगी। अब जब कोई चीज़ घूमती है ना, तो उसमें दो बल काम करते हैं। जैसे आप यहाँ पर कोई बच्चा है, उसको पकड़ के ऐसे घुमाइए तो उसके ऊपर दो फोर्स लगेगा। एक फोर्स लगेगा कि वो आपसे छूटकर ऐसा लगेगा बाहर की ओर, ऐसा लगेगा जैसे बच्चा छूटकर चला जाएगा। एक बल लगेगा आपकी ओर, है ना, जिससे वो बच्चा, जिस बच्चे का आपने हाथ पकड़ रखा है। तो ये दो बल होते हैं, एक होता है केंद्रापसारी बल जो बाहर की ओर लगता है, एक होता है केंद्राभिसारी बल जो अंदर की ओर लगता है। तो यहाँ पर बाहर लगने वाले बल की बात कर रहे हैं, कह रहे हैं केंद्रापसारी बल और पदार्थों की तीव्र गति के चक्रण के कारण पिंड से पदार्थ अलग होने लगे। अर्थात जो स्टार्टिंग में पिंड था, जैसे पहले ये कहते हैं कि इस तरह से गैसीय संरचना थी, ये कहते हैं इस प्रकार की कुछ गैसीय संरचना थी। धीरे धीरे क्या हुई, गैसें एकत्रित होने लगी, घूमने लगी, है ना, घूमने लगी। और फिर ये कह रहे हैं घूमने के कारण क्या हुआ, इससे कुछ पदार्थ अलग होने लगा, कुछ पदार्थ अलग होने लगा। तो एक सेकंड, इन्होंने कहा कि कुछ पदार्थ इससे अलग हो गया, और अलग जब हो गया तो बीच का जो बचा हुआ भाग था वो सूर्य बना, है ना, सूर्य बना। और फिर चारों ओर जो निकले पदार्थ हैं, इन्हीं पदार्थों से ग्रह और उपग्रह का निर्माण हुआ। आसान शब्दों में कांट को समझिए, इन्होंने गैसीय थ्योरी दिया। तो गैसीय थ्योरी में बता रहे हैं कि प्रारंभ में कुछ नहीं था, सभी जगहों पर गैसें थी, ये गैसी गैसें जो है कि गति कर रही थी। इनमें कुछ गैसें हल्की थी, कुछ भारी थी। भारी गैसों ने हल्की गैसों को आकर्षित किया और सघन रूप धारित करने लगे। और जैसे जैसे इसका आकार बढ़ता गया, इन गैसों की गति बढ़ती गई। अब देखिए, कोई भी चीज जब बड़ी सी हो, उसको आप गति करवाइए तो क्या होगा, वो टूट जाएगा, उस पर एक फोर्स लगेगा, टूट जाएगा। जैसे आप क्या कीजिए, आटा लीजिए, गूथा हुआ आटा, और उसको खूब घुमाने लगिए। तो आप घुमा रहे हैं जब आटा, लगा हुआ आटा, गुथा हुआ आटा, तो उसका कुछ भाग देखिएगा वो टूट टूट कर अलग हो जाएगा, कुछ भाग जहां पर आपने पकड़ रखा है हाथ वहीं पर रह जाएगा, बाकी भाग टूट कर अलग हो जाएंगे। तो इसी तरह से ये कहते हैं कि आगे चलकर यही टूटे हुए भाग क्या बने, जो है कि ग्रह बने, और ये सभी चीजें जो केंद्र का बचा हुआ भाग था सूर्य, उसके चारों ओर गति करने लगे। ये बात कौन कह रहे हैं? कांट महोदय कह रहे हैं, जो कि एक जर्मन दार्शनिक है। अब हो सकता है इन्होंने बहुत सी कुछ चीजें गलत की हों, है ना, हो सकता है कि इन्होंने जो बातें कही हों आप उससे सहमत नहीं हो, इसी के कारण इनके सिद्धांत को नकार दिया जाता है। तो जो ये सिद्धांत कहते हैं उसकी कुछ अपनी सीमाएं, ठीक है, ठीक। तो इन्होंने कहा कि जो केंद्र का बचा हुआ भाग था सूर्य बना। अब इनके सिद्धांत की आलोचना क्या क्या है वो इसलिए जान लीजिए ताकि कोई आपसे पूछे कि भाई आपने ये सिद्धांत पढ़ा तो क्या आपको बात जची, क्या ये बात पूरी तरह ठीक लगती है, तो आप कहोगे कि नहीं भैया मुझे ये सिद्धांत ठीक नहीं लगा, क्योंकि इसकी आलोचना कई आधारों पर होती है, ये कम वैज्ञानिक है। कम वैज्ञानिक है तभी तो क्या होगा, अन्य लोग प्रयास करेंगे। जैसे कोई आज ही पहली बार में अच्छी चीज खोज ले तो उसके बाद किसी को खोजने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। धीरे धीरे क्या होता है, लोग गलतियां करते हैं और आगे आने वाले लोग उन गलतियों को दूर करते करते क्या करते हैं, एक सही विचार प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है। जैसे इनकी आलोचना का पहला आधार यह है, इन्होंने कहा कि आकार बढ़ने लगा, धीरे धीरे जब भारी गैसों ने हल्की गैसों को आकर्षित किया तो आकार बढ़ा, लेकिन आकार बढ़ने से केंद्रा जो पसारी बल है, अर्थात जो बाहर की ओर लगने वाला बल, केंद्रापसारी जो बल है वह क्या होगा, वह कम होगा, ठीक है। इन्होंने कहा केंद्रापसारी बल और पदार्थों के तीव्र गति से चक्रण से, तो ये जो कहते हैं कि केंद्रापसारी बल जैसे जैसे आकार बढ़ने लगा, केंद्रापसारी बल जो है अर्थात बाहर की ओर लगने वाला जो बल बढ़ने लगा, जबकि ऐसा नहीं होता है। किसी चीज का जब आकार जो है कि बढ़ता है, मतलब वो जब कंपोजिट हो रहा है, सघन हो रहा है, तो उसका जो आकार है, उसका जो उस पर लगने वाला जो केंद्रापसारी बल है वो कम होता है, जबकि इन्होंने कहा था ज्यादा होता है। तो पहली आधार। दूसरा दूसरा जब ये कह रहे हैं कि भाई हमारी जो पृथ्वी और सूर्य, वह उसका निर्माण धूल और गैसों से हुआ था, एक ही तरह के तत्वों से हुआ था, तो प्रश्न ये आएगा कि आखिर एक भाग सूर्य के रूप में, सूर्य क्या है, एक तारा है, तो सूर्य के रूप में क्यों बना और बाकी अन्य जो पिंड थे वह तारा क्यों नहीं बन पाए, वह तारा क्यों नहीं बन पाए। जैसे अगर मैं कहूं कि मावा है या खोया है, खोया से आप कोई भी मिठाई बना लीजिए, रहेगा तो खोया ही नहीं मूल रूप में, है ना, उसका कलर टेस्ट चेंज हो जाएगा। ठीक इसी तरह से ये कह रहे हैं कि भाई जो केंद्र का भाग था वो तो सूर्य बना, बाकी भाग जो ग्रह उपग्रह बने। तो इनसे ये पूछा गया कि भाई बाकी जो अन्य पिंड थे जब वो भी उसी चीज से निकले हुए थे तो उनमें भी उसी की विशेषता होनी चाहिए थी, वो तारे होते, भले छोटे छोटे तारे होते। तो इन्होंने इस बात का स्पष्टीकरण यह नहीं दे पाए। जब ये नहीं दे पाए तो यहीं पर इनका सिद्धांत क्या हो जाता, फेल हो जाता। लेकिन आई होप आप समझ पाए होंगे कि गैसेस थ्योरी क्या कहना चाहते। तो क्या आप कांट के सिद्धांत को संक्षेप में समझ पाए? एक बार बताइए, प्लीज बताइए, समझे सब लोग बताइए, क्लियर? ठीक है, ओके, ठीक है। अब देखिए हम फिर आ जाते हैं एनसीईआरटी पर। एनसीईआरटी जैसे जैसे हमें आगे बढ़ाई आगे बढ़ाएंगे। आगे कहते हैं सत्रह सौ छियानवे में इन्होंने जो सिद्धांत दिया यह लगभग सत्रह सौ पचास के नियर अबाउट दिया था। तो सत्रह सौ छियानवे ईस्वी में गणितज्ञ लाप्लास ने इसका संशोधन प्रस्तुत किया। किसका संशोधन प्रस्तुत किया? ये जो गैसियस थ्योरी कांट ने दिया था। तो ये कहते हैं कि सत्रह सौ छियानवे ईस्वी में गणितज्ञ लाप्लास ने इसका संशोधन प्रस्तुत किया जो निहारिका परिकल्पना के नाम से जाना जाता है, नेबुला, नेबुलर हाइपोथेसिस के नाम से जाना जाता है। अब प्रश्न आएगा कि नेबुलर हाइपोथेसिस क्या है, लेकिन जैसा कि मैंने कहा नेबुलर हाइपोथेसिस आप तभी समझ पाएंगे जब इमैनुअल कांट को हमने समझा होगा, इसीलिए मैंने इमैनुअल कांट को बता दिया। आगे कहते हैं, मैं अब इस परिकल्पना के अनुसार ग्रहों का निर्माण धीमी गति से घूमते हुए पदार्थों के बादल से हुआ जो सूर्य की युवा अवस्था से संबंधित थे। बाद में उन्नीस सौ में चेम्बरलेन और मोल्टन ने कहा कि ब्रह्मांड में एक अन्य भ्रमणशील तारा सूर्य के नजदीक से गुजरा। अच्छा, ये सब छोड़ दीजिए, अभी आप समझिए निहारिका परिकल्पना क्या है, ठीक है। तो ये हमने समझ लिया, यहाँ पर आइए लाप्लास की निहारिका परिकल्पना नेबुला हाइपोथेसिस सत्रह सौ छियानवे में इन्होंने दिया। तो जो कांट कह चुके हैं उनकी गलतियों को ये दूर करने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले एक वर्ड समझिए, नेबुला क्या होता है। नेबुला, तो नेबुला जो है इसका जो आ, संस्कृत में है ना, नेबुला का, नेबुला को हिंदी में बोलते हैं निहारिका, ठीक है। और निहारिका, निहारिका में, निहारिका जो शब्द है वो संस्कृत भाषा से ली गई है, जिसका अर्थ है कोहरा। तो कोहरे जैसी संरचना को आप क्या कह सकते हैं, निहारिका कह सकते हैं। क्या यहाँ पर नेबुला है क्या? क्या यहाँ पर गैसीय संरचना आपको दिख रही है? तो इन्होंने कहा कि प्रारंभ में आकाश में क्या था, धुआं और कोहरे जैसी संरचना थी, धुएं और कोहरे जैसी संरचना थी। तो प्रारंभ में एक गर्म तप्त नेबुला था, नेबुला का मतलब गैसीय संरचना थी। तो क्या कांट वाली बात ये भी कह रहे हैं? कांट ने भी कहा था कि प्रारंभ में गैसें थी, लेकिन बस इनमें इन्होंने एक चीज जोड़ दी कि प्रारंभ में जो हमारी पृथ्वी थी वो गर्म और तप्त नेबुला के रूप में थी, गर्म और तप्त नेबुला के रूप में थी। धीरे धीरे नेबुला का बाहरी भाग ठंडा होता गया। अब ये कह रहे हैं कि देखो भाई, नेबुला था, बड़ा सा नेबुला था, उसका जो बाहरी भाग है यह जो है ये क्या हो गया, धीरे धीरे ठंडा होगा। स्वाभाविक है कोई भी चीज़ जब ठंडी होती है तो बाहर से ऊपर से पहले ठंडी होती है। जैसे आप दूध, दाल, खिचड़ी कुछ भी रखते हैं ठंडा होने के लिए तो ऊपर से ठंडी होती है पहले, नीचे क्या होती है बाद में ठंडी होती है। तो यही कह रहा है कि धीरे धीरे नेबुला का बाहरी भाग ठंडा होने लगा, जबकि अंदर का जो भाग है वो गर्म बना रहा। आगे कहते हैं बाहरी और आंतरिक भाग के तापमान में अंतर तथा घनत्व में अंतर होने के कारण फिलामेंट या छल्लेनुमा भाग इससे अलग हो गया। तो देखो यहाँ पहले क्या था, इस स्टेज में था, फिर इस स्टेज में आया, फिर इस स्टेज। अब धीरे धीरे क्या हुआ, इन्होंने कहा कि कुछ चीजें इससे अलग होने लगी इस नेबुला से। आप कोई चीज लो, जैसे कोई ऐसी चीज जो फैल सके, है ना, जैसे आटा ही ले लो, है ना, आटा आप लगा हुआ आटा लो, उसको खूब घुमाओ, तो मैंने कहा कि वो आटा क्या होगा, डमरू जैसा बन जाएगा, हो सकता है फिर बाद में उससे कोई भाग टूट कर निकल भी जाए। तो इन्होंने कहा धीरे धीरे नेबुला का भाग, बाहरी भाग ठंडा होने लगा, अंदर का भाग गर्म बना रहा। नेबुला इसलिए हमने बता दिया। बाहरी और आंतरिक भाग के तापमान तथा घनत्व में अंतर होने के कारण एक छल्ले नुमा, छल्ला जानते हैं ना, जैसे आप लोग हुक्का पीते होंगे, नहीं पीते होंगे तो आप देखिए सोशल मीडिया पर लोग हुक्का खूब उड़ाते हैं। बाद में ये जो छल्ले नुमा संरचना के शीतलन सघन होने के कारण ग्रह और उपग्रह बने, जबकि जो मध्यवर्ती भाग अभी भी गर्म हुआ बना हुआ था वह क्या बन गया, सूर्य बन गया। तो कुछ ऐसी ही बात तो कांट ने भी कही थी। कांट ने क्या किया था, गैसियस थ्योरी का सहारा लिया था, उन्होंने नेबुला शब्द का प्रयोग नहीं किया था। और उन्होंने कहा था कि भारी गैसों ने हल्की गैसों को आकर्षित किया और फिर एक सघन पिंड बना, वो सघन पिंड टूटकर आ, क्या हुआ, पृथ्वी और सूर्य का तारा बना। जबकि यह कह रहे हैं कि एक ही चीज थी, ये कह रहे हैं एक ही चीज नेबुला ही था, बस नेबुला प्रारंभ में ही क्या था, गर्म था। तो देखो अब हमारा जो पहला प्रश्न था पहले वाले कांट सिद्धांत पे, हमने कांट से ये पूछा, एक बात बताओ कि जो टूटे हुए भाग थे वो भी सूर्य बन जाते, है ना, जैसे एक सूर्य बना था पीछे वाले हाइपोथेसिस में, तो हमने कहा कि एक सूर्य बना, बाकी ग्रह क्यों बने, बाकी को भी क्या बनना था, ग्रह बनना था या तारे बनते, सब एक ही जैसे बनते। इन्होंने क्या किया, स्टार्टिंग में ही चला के दिखाते। इन्होंने कहा कि जो नेबुला था वह प्रारंभ में ही गर्म और तप्त था, दरअसल ये सूर्य को बनाना चाहते थे, तो इन्होंने कहा कि प्रारंभ में ही नेबुला गर्म और तप्त था और बाहरी जो नेबुला का भाग था वो ठंडा होता रहा और अंदर का जो भाग है वो ज़्यादा ठंडा नहीं हो पाया। और इसी के कारण कहा इन्होंने कि बाहरी भाग जब टूट कर, है ना, अलग हो गए और इस केंद्रीय भाग की गति करने लगे, तो जो बीच में गर्म और तप्त मध्यवर्ती भाग था यही क्या बन गया, सूर्य बन गया।
और जो बाहरी भाग थे वह क्या बन गए, गुरु ग्रह और उपग्रह बन गए। चूंकि ध्यान दीजिएगा जो मध्यवर्ती भाग था इसका घनत्व तो ज्यादा था और इसके पास जो गुरु-, इसका आकर्षण बल है वह जा रहा था, तो जितनी भी चीजें थी, आ, जो ग्रह और उपग्रह बने इसके गुरुत्वाकर्षण में आ गए और इसी के कारण क्या हुआ, इसका चक्कर लगाने लगे। तो यहाँ पर जो नेबुला हाइपोथेसिस है ये पृथ्वी के उत्पत्ति के साथ साथ अगर आप देखें तो ये सौर मंडल की उत्पत्ति की भी बात करती है, करती है कि नहीं। इसीलिए कई जगहों पर आप लिखा आपको मिलेगा कि सौर मंडल की उत्पत्ति निहारिका से हुई, नेबुला से हुई। नेबुला या निहारिका सौर मंडल का जनक है। यह एनसीईआरटी में आपने लाइन कई बार पढ़ा होगा, लेकिन अब बताइए क्या आज ये समझ में आ गया कि नहीं ऐसा क्यों लिखा जाता है? ये आपने कई बार पढ़ा होगा, क्या आपको इस चीज समझ में आई कि नहीं? क्लियर? क्लियर? बहुत तबीयत ठीक नहीं लग रही बच्चों, तबीयत ठीक नहीं लग रही। चलो जब तक, जब तक हिम्मत पड़ेगी तब तक करेंगे। ओके क्लियर है? अब तो अब आपसे कोई पूछे कि भाई ये निहारिका को सौर मंडल का जनक क्यों माना जाता तो बता देंगे। आप क्या कीजिएगा, नेबुला हाइपोथेसिस बता दीजिएगा, है ना। फिर इन्होंने कहा गुरुत्वाकर्षण क्या रहेगा, तो जो, आ, केंद्रीय भाग था जो बाद में सूर्य बना, उसका, आ, सूर्य जो बीच वाला मध्यवर्ती भाग सूर्य बन गया। अब जब सूर्य बना और वह चारों तरफ की चीजें उसके चारों ओर घूमने लगी, तो केंद्र जो बीच वाला भाग था उसके अंदर एक प्रक्रिया स्टार्ट हुई, और प्रक्रिया यह हुई कि जो मध्यवर्ती भाग था उसके केंद्र में हाइड्रोजन क्या हुआ, हीलियम में कन्वर्ट होने लगा। तो हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स जब जोड़ते हैं तो हीलियम बनता है, इसको बोलते हैं नाभिकीय संलयन। और नाभिकीय संलयन से क्या होता है, ऊर्जा बनती है, और यही ऊर्जा हमारे और आप तक आती है, इसी को हम सूर्य का प्रकाश बोलते हैं। क्या यहाँ तक क्लियर हो गया? क्या यहाँ तक क्लियर हो गया? अब आ जाते हैं आधुनिक सिद्धांत पर। आपने क्या किया, दो हाइपोथेसिस को समझ लिया, अब तीसरी हाइपोथेसिस। अब सोचिए आप में से जो लोग, आप सबके पास एनसीईआरटी है कि नहीं? आपके पास एनसीईआरटी है कि नहीं? अभी देखो मैं यहां तक आ पाया हूं, यहां तक आ पाया हूं, इतना पैराग्राफ हम लोग पढ़ पाए। और आप में से कुछ लोग कहते हैं कि सर एनसीईआरटी पढ़ने के लिए ज्यादा समय नहीं लगे, ज्यादा समय नहीं लगे, थोड़ा सा समय लगता है सर।
आधे घंटे में। जिस तरह से आप एनसीईआरटी पढ़ते हो वो एनसीईआरटी पढ़ना नहीं है, वो तो बस आप क्या कह रहे हो, अपने आप को भ्रम का शिकार बनाते हो। मैंने इतनी ही चीज़ें बताई है, और जितना इसमें एनसीईआरटी में लिखा है, क्या मैं इससे टेन टाइम ज़्यादा नहीं बना रहा हूँ? क्या मैं आपको इससे दस गुना ज़्यादा नहीं बता रहा हूँ? एक लाइन में कुछ नहीं लिखा था, उसके विषय में पूरी थ्योरी बता दी। नेबुला के विषय में, नेबुला हाइपोथेसिस के विषय में ना के बराबर लिखा है, उसको हमने इतना बता दिया। अब आ जाइए आप यहाँ पर, है ना, जो मॉडर्न थ्योरी है यहाँ पर, आधुनिक सिद्धांत। क्लियर? नहीं, अभी रेस्ट नहीं करेंगे, अभी रेस्ट नहीं करेंगे। आ, अभी मैं रेस्ट करूंगा ना तो तुम लोग बहुत बदमाश हो, है ना, तुम लोगों को पढ़ाई वढ़ाई करनी नहीं होती है। बस मुझे पानी पी लेने दो, अच्छा है ना, एक सेकंड देना, पता नहीं किसको नज़र लग गई है। ओके, गर्म पानी दीजिए, इस गिलास में डाल के दीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी है, ध्यान रखना बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट। आइए आधुनिक सिद्धांत। अब हमें क्या करना है, अच्छा जो आधुनिक सिद्धांत है ना वो किससे जुड़ा हुआ है? वो ब्रह्मांड की उत्पत्ति से सुना है, जुड़ा है। क्या ब्रह्मांड अब मुझे समझा लेंगे आप, या किसी को भी? अब तो ब्रह्मांड को आप समझा लेंगे, अब तो ब्रह्मांड समझाना आपके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं लगेगी, है ना। ब्रह्मांड तो समय है उन्नीस सौ सत्ताईस का। एक व्यक्ति है जॉर्ज लेमेट्रे या फिर लेमेत्रे, ये व्यक्ति लेमेट्रे के अनुसार आज से लगभग पंद्रह अरब वर्ष पूर्व एक विशालकाय अग्निपिंड था। विशालकाय अग्नि, कब की बात हो रही है? आज से पंद्रह अरब वर्ष। तो ये क्या करेंगे, ब्रह्मांड का निर्माण करवाएंगे, उसमें पृथ्वी का भी निर्माण हो जाए। इन्होंने कहा ये जो पिंड था, आज से पंद्रह वर्ष पूर्व एक पिंड था, पिंड का निर्माण भारी भारी पदार्थों से हुआ था। यह पिंड बहुत छोटा था, अर्थात यह पिंड ऐसा था, ये जो पिंड था ऐसा था, एकदम छोटा सा पिंड, ठीक।
अब समझिए, यही पिंड फूटेगा तो ब्रह्मांड बनेगा। यह पिंड बहुत छोटा था, घनत्व इसका अत्यंत था, मतलब पूरी दुनिया की चीज इसमें थी। इसको कैसे समझें? आप सब लोगों ने तिरपाल देखा है, प्लास्टिक तिरपाल जो होता है, है ना, जो झुग्गी झोपड़ियों के ऊपर डाला जाता है, ट्रकों को लादने के लिए, राशन को ढकने के लिए, तिरपाल। तिरपाल फैला हुआ होता है। क्या आप उसको गलाकर उसको एक गो-, गोले के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं? तो आप कहेंगे बिल्कुल सर, कि अगर हम तिरपाल को मेल्ट कर दें तो उससे हम ठोस एक गोला बना सकते हैं, बना सकते हैं। और फिर उसी गोले को अगर आप रोलर में डालकर जो तिरपाल बनाने वाली मशीन है उसमें डाल देंगे तो तिरपाल बन जाएगा। क्या ये हो सकता है कि नहीं? आप कहेंगे बिल्कुल हो सकता है। तो इन्होंने कहा कि प्रारंभ में जो हमारी पृथ्वी थी वह इस गोले के रूप में थी और यह फूटा, इसका विस्तार हुआ, तो जैसे तिरपाल था, जैसे गोला को क्या कीजिए, इसको दबा दीजिए तो इससे निकलकर तिरपाल बन जाएगा, और तिरपाल को पिघला दीजिए तो गोला बन जाएगा। तो ये तिरपाल को पिघलाने की बात नहीं कर रहे हैं, ये गोले को पिघलाकर तिरपाल बनाने की बात कर रहे हैं, उसको समझिए। तो इन्होंने कहा कि पिंड का निर्माण भारी पदार्थ से हुआ था। यह पिंड बहुत छोटा था, घनत्व इसका अत्यंत था और तापमान बहुत ज्यादा था। अत्यधिक संकेंद्रण के कारण आज से लगभग 13.7 अरब वर्ष पूर्व, 13.7 अरब वर्ष पूर्व पहले एक इसमें महाविस्फोट हुआ। इस महाविस्फोट को ही इंग्लिश में बोलते हैं बिग बैंग, इसी को बोलते हैं बिग बैंग। और ये जो अचानक है ना विस्फोट हुआ वो बहुत ही कम समय के लिए था, मतलब ये समझ लीजिए एक दो सेकंड। जैसे आप क्या कीजिए कि कोई बहुत सी ठोस एक बम बनाइए और उसको बस ऐसे रख दीजिए, तुरंत फूट जाए और उससे जो पदार्थ निकले वो सैकड़ों किलोमीटर दूर तक फैल जाए, ऐसा कुछ विस्फोट हुआ। और यहीं से आप देखिए कि यहाँ पर एक छोटा सा पिंड था, थोड़े देर के लिए, मतलब सेकंड से भी कम समय के लिए इसका विस्तार हुआ और देखते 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 इसका विस्तार होता चला गया। अर्थात यही जो पिंड है इसी के विस्फोट से क्या बना है, ब्रह्मांड बना, ब्रह्मांड बना। तो इन्होंने कहा ये ब्रह्मांड। इस विस्फोट के बाद कुछ ही सेकंड में इन पदार्थों का क्या हो गया, विस्तार हो गया। बाद में विस्तार की प्रक्रिया धीमी पड़ गई, लेकिन फिर भी अभी भी इसका विस्तार हो रहा है। बिखरे हुए पदार्थों से पिंडों का निर्माण हुआ। अब आप खुद समझिए कि आप कोई पिंड लीजिए, उसमें विस्फोट हो जाए, उसके जो कण है वो दूर तक फैल जाए, लेकिन फिर क्या होंगे, अभी तो उनको एक झटका लगा, एक एनर्जी मिली, विस्फोट की एनर्जी, तो वो दूर दूर हो गए। बाद में जाकर क्या होंगे, बड़े टुकड़े से छोटे छोटे टुकड़े जुड़ने लगेंगे, अर्थात एक कण दूसरे से जुड़ने लगेगा। तो इन्होंने कहा बिखरे हुए पदार्थ थे वो कुछ पिंडों में एकत्रित होने लगे और इन बिखरे हुए पिंड, आ, पदार्थों के पिंडों के समूह से आकाश गंगाओं का निर्माण हुआ।
अब समझ में आया मैंने आकाश गंगा क्यों बताया था? आकाश गंगाओं के समूह का निर्माण हुआ। बाद में आकाश गंगाओं में अनेक क्रियाओं के कारण तारे बनने लगे। आकाश गंगा तस्त्रीनुमा संरचना, उसमें ये पिंड एकत्रित हो गए। अब ये जो पिंड है ना, और क्या होने लगे, एक दू, एक इनके जो कण हैं और पास पास आने लगे। जब कण क्या होंगे, पास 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 आते हैं तो क्या वो होता है, नाभिकीय संलयन होता है। और नाभिकीय जब संलयन होता है तो क्या निकलेगा, एनर्जी निकलेगा। तो इन्होंने यही कहा कि बाद में आकाश गंगाओं के अनेक क्रियाओं के कारण तारों का क्या हुआ, निर्माण हुआ। तारा का मतलब जिससे एनर्जी निकल रही। बिग बैंग की घटना के से ही समय, स्थान और वस्तु की उत्पत्ति हुई। तो इन्होंने कहा धीरे धीरे क्या हुआ, इसी तरह से तारे बने और तारों के अलावा कुछ ऐसे भी ग्रह बने, तारे बने, ग्रह बने, उपग्रह बने। इनका कहने का पॉइंट ये है कि जो पदार्थ था, है ना, यह इसमें विस्फोट हुआ तो विस्फोट से सभी चीजें बिखर गई। बिखरने के बाद वह जो है कि कुछ कण एक दूसरे से जुड़ने लगे, तो इन जुड़े हुए कणों से आकाश गंगाएं बनी। आकाश गंगाओं में तारों का निर्माण हुआ। इन तारों के चारों ओर जो घूमने वाले पिंड थे, पदार्थ थे, उनके समूहों से उपग्रहों का निर्माण हुआ और उपग्रहों के चारों ओर घूमने वाले पदार्थों से, सॉरी, तारों के चारों ओर घूमने वाले पदार्थों से ग्रहों का निर्माण हुआ, ग्रहों के चारों ओर घूमने वाले पदार्थों से उपग्रह का निर्माण हुआ। और इस तरह से कहते हैं कि पृथ्वी और ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई। ठीक है, ब्रह्म, इनका कहना है कि ब्रह्मांड का विस्तार आज भी हो रहा है। ये गुब्बारे के प्रयोग का आपको एग्जाम्पल देते हैं। देखिए, जैसे इस गुब्बारे में देखिए तो यहाँ पर ये जो आकाश गंगाएं हैं इतने पास पास में, लेकिन जैसे जैसे आप इसको फुलाते जा रहे हो, आप देखिए आकाश गंगा का क्या हो रहा है, विस्तार होता चला जाए, ब्रह्मांड का है फैलता है। ये भी ब्रह्मांड, ये भी ब्रह्मांड, यहाँ अब हो क्या रहा है कि पूरा जो ब्रह्मांड है वो फैल रहा है, इसीलिए आकाश गंगाओं के बीच की दूरी क्या हो रही है, एक दूसरे से बढ़ती चली जा रही है। देख पा रहे हैं? तो आने वाले समय में इस सिद्धांत के अनुसार जो ब्रह्मांड का विस्तार है वो और जारी रहेगा, और और जारी इसलिए रहेगा क्योंकि जो बिग बैंग हुआ था तभी से ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है। क्या यहां तक हम बात को समझ पाए? क्या हम यहां तक बात को समझ पाए? क्या हम लोग समझ पाए?
हंड्रेड परसेंट, गुड गुड, समझ में, बिल्कुल समझने का प्रयास करेंगे तो बिल्कुल समझ में आएगा, बिल्कुल समझ में आएगा। और इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में आपको बता दिया था कि भैया हम ब्रह्मांड वगैरह सभी आकाश गंगा शब्द बता देते। बच्चों देखो, थी तो ये Marathon क्लास, लेकिन हिम्मत नहीं पड़ रही है ना, तबीयत अभी भी बहुत ख़राब है, लेकिन कुछ दिन में फिर से आएंगे अभी क्लास में, एक नेक्स्ट क्लास में पॉलिटी की जो NCERT चल रही थी ना, उस क्लास में आएंगे, ठीक है। अभी पॉलिटी की NCERT वाली क्लास में आएंगे। अगर आपको मेहनत लगे कि मेहनत गुरुजी कर रहे हैं और समझ में आ रहा है, है ना, मेहनत करने का मतलब ये समझ में नहीं आ रहा तो फिर तो कोई मतलब नहीं, समझ में आ रहा है तो सेशन को लाइक और शेयर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है, नेक्स्ट, ओके।